CreativeWriting course में इस सेशन में हम बात करेंगे कैपिटल लेटर्स के इस्तेमाल के ऊपर। ये एक चीज़ है जो Urdu में और इंग्लिश में डिस्टिंक्ट है, क्योंकि Urdu में कैपिटल लेटर्स वगैरह नहीं होते, एक ही तरह की एबीसी होती है और इंग्लिश में डिफरेंट होती है। और ये भी वो एक छोटी सी चीज़ है जिससे कि आपकी ज़ुबान पे अबूर के बारे में पता लगता है और आपके पढ़ने वाले आपके बारे में, आपके प्रोफेशनल और इन कमांड होने के बारे में इम्प्रेशन बना सकते हैं। तो इसलिए ये भी important. Again like all grammar devices, इसका एक तो वो है कि सही और गलत ये है कि इस सिचुएशन में यूज़ करना है ऐसे और इस सिचुएशन में करना है ऐसे, और कुछ इसका creative इस्तेमाल भी है। So we going to look at all of that. Basically तो ये है कि जब प्रॉपर नाउन्स हैं, किसी शख्स का नाम है, अहमद, रिहाना या कोई भी नाम आपने लिखना है तो वो कैपिटल लेटर से होगा। किसी स्पेसिफिक जगह का नाम है, लाहौर फोर्ट है तो वो एल कैपिटल होगा और एफ़ कैपिटल होगा। इसी तरह किसी और ब्रिज का या दरिया का नाम है, वो सारे कैपिटल से होंगे। अगर आप किसी, आप सिर्फ ये कह रहे हैं लुक एट द रिवर तो वो स्मॉल आर है। अगर आप कह रहे हैं लुक एट रिवर इंडस तो कैपिटल आर और कैपिटल आई होगा, because you are talking about a specific river जो कि वो अपनी तरह का एक ही है। Days of the week, Monday, Wednesday, जो भी मंथ्स, जनवरी, फरवरी, ये सब कैपिटल लेटर्स से होते हैं। और अगर आप ये नहीं करेंगे अपनी लिखाई में, the your meanings will still be communicated. It's not like people will not understand आप क्या कह रहे हैं, बात तो आपकी वो समझ जाएंगे, लेकिन आपके बारे में इंप्रेशन इतना बेहतर नहीं पड़ेगा। तो इसी तरह अगर आपने किसी किताब का नाम लिखना है, जैसे हम नीचे कोट करते हैं कोई किताब का नाम, तो उसके जो मेन वर्ड्स हैं वो सारे कैपिटल लेटर्स में होते हैं। जैसे अगर हमने लिखना है गॉन विद द विंड, तो गॉन कैपिटल जी होगा, विथ छोटा होगा, द छोटा होगा और विंड बड़ा होगा। तो जो द, ऑफ, इज वगैरह वर्ड्स हैं वो छोटे लेटर से, बाकी तमाम वर्ड्स बड़े लेटर्स से होते हैं। जैसे कि सर्वाइवल टिप्स फॉर लूनेटिक्स, ये एक पाकिस्तानी ऑथर है शानदाना मिनहास, उनकी बहुत इंटरेस्टिंग फैंटेसी फिक्शन है ये। इसमें इट्स अबाउट दो बच्चे बलूचिस्तान में हैं और वो वहाँ पे डायनासोर्स हैं और बहुत इंटरेस्टिंग किताब है। दूसरी भी पाकिस्तानी राइटर की in other rooms other windows, ये देखें सारे लेटर्स कैपिटल लेटर्स से हैं। ये शॉर्ट स्टोरीज़ की कलेक्शन है, ऑल्सो हाईली रिकमेंडेड, आप ज़रूर पढ़िएगा। जॉब टाइटल्स, अगर आप किसी के नाम के साथ आपने लिखना है president so and so, prime minister so and so, तो वो भी आप उनका प्रेसिडेंट बड़ा पी होगा या प्राइम मिनिस्टर के पी और एम कैपिटल लेटर्स होंगे। मिनिस्टर अगर आप वैसे ही लिख रहे हैं तो छोटा एम होगा, अगर आप मिनिस्टर के नाम के साथ लिख रहे हैं तो वो बड़े लेटर से होगा। The same goes for doctor, the same goes for madam, for any such title.
कैपिटल्स फॉर इफेक्ट्स, ये आपके लुत्फ़ के लिए हमने कुछ एक्सेप्ट्स निकाले हैं। अ हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड एक किताब है जूलियन बार्न्स की, उसमें उन्होंने लिखा है, देखिए उन्होंने कैपिटल्स जो हमने रूल्स बताए हैं उसके अलावा यूज़ किए हैं अपनी मर्ज़ी से, और उसका कैसे इफेक्ट बनता है। Some creatures were simply not wanted on voyage, that was the case with us, that's why we had to stow away. अब इसमें कैपिटल लेटर्स यूज़ करके उन्होंने ये इंडिकेट किया है कि वो एक अलग से कोई मखसूस ग्रुप है लोगों का, जैसे कोई कौम होती है, जैसे पाकिस्तानी को आप कैपिटल से लिखेंगे या किसी और कौम का नाम आप कैपिटल लेटर से लिखेंगे। So those who are not wanted are like a specific separate nation, तो इसलिए उन्होंने उसको कैपिटल लेटर्स करके उसको आइडेंटिफाई किया है बाकियों से अलग और मुनफरिद। तो ये एक तरीका है कैपिटल लेटर्स का। ये दूसरा एक और बड़ा इंटरेस्टिंग है, it seems to me anger must be next. Anger को उन्होंने एक कैरेक्टर बना दिया जिसका कि कैपिटल ए से उन्होंने लिखा है, जैसे कि लोगों के नाम होते हैं कैपिटल लेटर से, उसी तरह। Then bargaining, depression and so on and so forth, but I kept my guesses to myself. तो ये एक तरह से जो ये प्रॉब्लम्स हैं, बार्गेनिंग, डिप्रेशन, एंगर, इनको उन्होंने ह्यूमनाइज किया है और बड़ा करके बताया कैपिटल लेटर्स के इस्तेमाल के थ्रू एम ई हेम्पल ने the cemetery where Al Jolson is buried इस किताब में। इसी तरह कोई राइटर अपना creative लाइसेंस यूज़ करके कैपिटल्स को इस्तेमाल नहीं भी कर सकते, जहाँ पे होने भी चाहिए, ये भी हो सकता है कि वो वहाँ पे कैपिटल्स को इस्तेमाल ना करें। जैसे कि रूपी कौर इज़ पोइट हैं ऑफ इंडियन डिसेंट, और उन्होंने ये कहा कि क्योंकि मेरी नेटिव लैंग्वेज में, मेरी मादरी ज़बान में कैपिटल लेटर्स नहीं होते, तो मैं उसको ऑनर करने के लिए मैं अपनी पोइट्री के अंदर कोई कैपिटल लेटर्स नहीं यूज़ करूँगी। और उनकी जो किताब है वो न्यूयॉर्क टाइम्स बेस्ट सेलर्स की लिस्ट के ऊपर भी रही है, और आई एम श्योर उसकी सिर्फ ये वजह नहीं है कि उन्होंने कैपिटल्स यूज़ नहीं किए, it must be great poetry also. उसका नाम है milk and honey, and this is a line from there, we are all born so beautiful, the greatest tragedy is being convinced we are not. तो this is just one line, और just to give you an idea, it is not recommended कि सब कैपिटल्स यूज़ करने छोड़ दें, लेकिन ये कि आप कैपिटल लेटर्स के साथ प्ले अराउंड कर सकते हैं, जैसे कई लोग ऐड कर लेते हैं और इन्होंने निकाल लिए। आपके लिए एक असाइनमेंट है, आप लोगों के इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ें हैं, वर्ड्स हैं, बिल बोर्ड्स लगे हुए हैं, आपके घरों में अखबार के साथ फ्लायर्स आते हैं, और अक्सर में कुछ ना कुछ अंग्रेज़ी की गलती होती है, क्योंकि वो अपना बिज़नेस को प्रमोट करने का उनका मकसद है, और अगर उनकी इंग्लिश गलत भी है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वी आर श्योर कि उनके बिजनेसेस बहुत अच्छे होंगे। लेकिन ये कि आपका ये असाइनमेंट है कि आप अपने इर्द गिर्द जो भी रिटन कंटेंट है, एडवर्टिजमेंट्स, बिल बोर्ड्स वगैरह, उनको देखें गौर से और उनमें कैपिटल लेटर्स की देखें कोई गलतियाँ आपको मिलती हैं कि नहीं। जब आपको पाँच एक गलतियाँ मिल जाएँ तो आप उनको नोट करके रखें और फिर उसके ऊपर आपकी असाइनमेंट कंप्लीट हो जाती है। लेकिन पाँच आपको आसानी से और बहुत जल्दी मिल जानी चाहिए, क्योंकि ये गलतियाँ अक्सर और बेशतर हो रही होती हैं। I hope you enjoy doing the assignment. Thank you.